अशोक लीलैंड की BS6 truck और बसों में डीजल टैंक और DEF diesel exhaust fluid tank की कैप को खोलना और बंद करने का सही तरीका। BS6 गाड़ी में डीजल टैंक कैप कैसे खोलें? स्टेप एक, धूल संरक्षण कैप उठाएँ और डीजल टैंक कैप में चाबी डालें। स्टेप दो, चाबी को घड़ी की उल्टी दिशा में 90 डिग्री घुमाएँ। स्टेप तीन, डीजल टैंक कैप को घड़ी की उल्टी दिशा में अंत तक घुमाएँ और कैप को बाहर निकालें। डीजल टैंक की कैप को बंद करने का तरीका। स्टेप एक, टैंक और कैप के कट मिलाते हुए कैप को टैंक में बिठाएँ। स्टेप दो, डीजल टैंक कैप को घड़ी की दिशा में घुमाएँ जहाँ तक घूमे। स्टेप तीन, चाबी को 90 डिग्री घड़ी की दिशा में घुमाएँ और चाबी को बाहर निकालें और कैप को घड़ी की उल्टी दिशा में दो चक्कर घुमाएँ और चेक करें कैप बाहर तो नहीं आ रही है। Diesel exhaust fluid DEF tank की कैप कैसे खोलें? स्टेप एक, डस्ट कैप को साइड करें और डीईएफ टैंक की कैप में चाबी डालें। स्टेप दो, घड़ी की विपरीत दिशा में चाबी को 90 डिग्री घुमाएँ। स्टेप तीन, कैप को घड़ी के विपरीत दिशा में अंत तक घुमाएँ और टैंक से कैप को बाहर निकालें। Diesel exhaust fluid DEF tank की कैप बंद कैसे करें? स्टेप एक, टैंक और कैप के कट को मिलाकर कैप को बिठाएँ। स्टेप दो, कैप को घड़ी की दिशा में घुमाएँ जहाँ तक घूमे। स्टेप तीन, चाबी को 90 डिग्री घड़ी की दिशा में घुमाएँ और चाबी को बाहर निकालें। कैप को घड़ी की उल्टी दिशा में दो चक्कर घुमाएँ और चेक करें कैप बाहर तो नहीं आ रही है। BS6 diesel के बारे में आवश्यक दिशा निर्देश। एक, अशोक लीलैंड के ट्रक और बसों में BS6 का ही डीजल इस्तेमाल करें। दो, BS6 के डीजल में सल्फर की मात्रा को 80% कम किया गया है। तीन, BS4 के डीजल में सल्फर की मात्रा 50 ppm थी और BS6 के डीजल में सल्फर की मात्रा 10 ppm है। चार, BS6 गाड़ी में BS4 का या मिलावटी डीजल का इस्तेमाल करने से EATS exhaust after treatment system को नुकसान होगा, जिसकी वजह से गाड़ी का पिकअप कम होगा और मरम्मत खर्च बढ़ जाएगा। BS6 के डीजल एग्जॉस्ट फ्लूइड DEF के बारे में आवश्यक दिशा निर्देश। एक, अशोक लीलैंड के ट्रक और बसों में अशोक लीलैंड के द्वारा सुझाया गया DEF gulf AUS बत्तीस ही भरें। दो, DEF tank की अक्षमता 24 लीटर है या 48 लीटर, उसके अनुसार ही फ्लूइड भराएँ। तीन, कभी भी गाड़ी को DEF cap ठीक से बंद ना हो या बिना कैप के ना चलाएँ। चार, बिना DEF के गाड़ी चलाने से पिकअप लो हो जाएगा और फिर भी अनदेखा करने से गाड़ी की स्पीड लिमिट 20 किलोमीटर पर हावर पर आ जाएगी।